Hello everyone, welcome back to DAKSHTA Academy channel. तो कैसे आप सब और कैसे चल रही है स्टडीज़? सबसे पहले तो आप सभी के लिए इन्फॉर्मेशन है, कल मैं आपके लिए एक लाइव सेशन रखूंगी, डाउट डिस्कशन जो है एक सेशन रखूंगी, लाइव क्लास आपकी लूँगी, जिसमें आपसे मैं जितना अभी तक हम पढ़ चुके हैं chemistry में जितना भी, उससे आपसे कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस पूछूंगी और उन टॉपिक में से अगर आपको भी कोई, अगर कोई भी डाउट है तो मुझे आप लाइव जो है कमेंट करके पूछ सकते हैं। टाइम क्या होगा, टाइम के लिए कल मैं कम्युनिटी पोस्ट में आ, कुछ शायद डाल दूंगी कि आपको बता दूंगी कि कितने बजे जो है हमारी लाइव टेस्ट होगा, लाइव डिस्कशन होगी, तो आप कम्युनिटी में चेक करते रहिएगा। तो मोस्ट प्रोबेबली कल आठ रात को, कल आठ या नौ बजे जो है हम इसी टाइम पर जो है वो क्या लेंगे, आपका लाइव टेस्ट ले लेंगे। तो तैयार रहिएगा आप। चैनल अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके रखें, ताकि अगर मैं जब भी लाइव आऊँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, आपको तभी जो है नोटिफिकेशन मिलेगी। तो chemistry सीरीज में आज का जो हमारा टॉपिक है, आज का टॉपिक इंपॉर्टेंट आप कह सकते हैं क्योंकि इस टॉपिक से क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं। टॉपिक है आपका medicine. medicine ये टॉपिक आपका सिर्फ biology में भी कवर हो सकता है। तो medicine हम बिल्कुल प्योर मेडिकल लाइन में नहीं जाएंगे, यहाँ से सिर्फ आपको टर्म्स पूछी जा सकती है, जैसे कि antibiotic किसे कहते हैं, Tranquilizers किसे कहते हैं, antipyretic किसे कहते हैं। तो ये छोटी छोटी जो टर्म्स हैं आज की वीडियो में हम वो समझेंगे। तो टॉपिक है आपका medicine, जिसे हिंदी में हम क्या कहते हैं, औषधियाँ। तो वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करें, लाइक करने में कोई कंजूसी मत किया करें, लाइक कर दें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लें वीडियो, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। तो टॉपिक है medicine औषधियाँ। इसमें हम डिफरेंट जो medicine के बारे में पढ़ेंगे, डिफरेंट क्लासेस के बारे में पढ़ेंगे, जो जो डिफरेंट टर्म्स हमारी यूज होती है। पहला है antipyretic. Antipyretic, तो antipyretic medicine या antipyretic जो आपकी औषधियां हैं, दवाइयां हैं, वो किसे कहते हैं? तो antipyretic जो medicine हम उन medicine को कहते हैं जो आपके टेम्परेचर यानी कि जो आपका तापमान को कम करने में हेल्पफुल होती है। तो एडी में ऐसी ऐसी medicine जो कि आपका टेम्परेचर, बॉडी का टेम्परेचर कम करने में जो है आपको हेल्प करती है, ऐसी medicine को हम क्या कहते हैं, ऐसी medicine को हम एंटीपायरेट antipyretic medicine कहते हैं। और जो तापमान है, टेम्परेचर है, इसके लिए एक टर्म भी यूज होती है आपकी, क्या है, पायरेक्सिया।
क्या? पायरेक्सिया या पायरेसिस। और आपने देखा होगा जब आपका तापमान बढ़ता है, यानी बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज हो जाए, अगर आपको फीवर हो जाता है तो आपको जो डॉक्टर्स प्रेस्क्राइब करते हैं medicine, कौन सी प्रेस्क्राइब करते हैं? Antipyretic medicine करते हैं, ताकि जो आपका पायरेक्टिक मतलब जो आपका टेम्परेचर इंक्रीज हो गया है उसको कम करने के लिए जो आपको दवाइयाँ देते हैं। और तापमान जो टेम्परेचर नापने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? थर्मोमीटर। और ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स जो कि आपका टेम्परेचर को मापने के लिए यूज़ किया जाता है, टेम्परेचर को डिटरमाइन करने के लिए यूज़ किया जाता है, ऐसे हम इंस्ट्रूमेंट्स को क्या कहते हैं? पायरामीटर। क्या कहते हैं? पायरोमीटर। ये सब चीज़ें आप नोट कर लें, छोटी छोटी चीज़ें हैं। और एग्जाम्पल कौन सी है? Antipyretic medicine अगर बोले जो आपके टेम्परेचर को कम करती हैं, सबको पता है कि हमें बुखार हो जाए तो आप कौन सी दवा लेते हैं? पीसीएम। कौन सी? पीसीएम यानी कि पैरासीटामोल। क्लियर? तो ये था आपका फर्स्ट टर्म जो हम medicine में यूज करते हैं। Chemistry इन एवरीडे लाइफ, आप उस चैप्टर में ये जो टॉपिक है ले सकते हैं। नेक्स्ट है आपका एंटी एनाल्जेसिक्स। क्या है? एनाल्जेसिक्स, analgesic medicine, जिसे आप क्या कहते हैं? दर्द निवारक दवाएं, यानी कि ऐसी medicine जो कि आपका जो पेन रिलीफ करे आपका, इन medicine को हम क्या कहते हैं? एनाल्जेसिक्स को पेन किलर्स। क्या कहते हैं? पेन किलर्स, जो कि आपका जो बॉडी में जो पेन अगर हो रहा है तो आप जो है एनाल्जेसिक्स ले लेते हैं ताकि आपका जो पेन है कम हो सके। तो इन्हें हिंदी में हम क्या कहते हैं? दर्द निवारक। इसके एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं, इसके एग्जाम्पल आप लिख लें ब्रूफेन, ब्रूफेन जो आपकी आती है, उसके अलावा एस्पिरिन, मॉर्फिन। इसके अलावा यहाँ पर भी आप जो है एज अ दर्द निवारक भी जो है आपका analgesic के रूप में आप पीसीएम भी ले सकते हैं। तो ये सब जो medicine है ये कैसी है? ये आपके analgesic है, इसे हम एज अ पेन किलर्स जो है इन्हें यूज करते हैं। पेन analgesic का मतलब याद रखिएगा पेन किलर्स, ये टर्म्स पूछी जाती है एग्जाम में। Analgesic किसे कहते हैं? तो analgesic medicine हम पेन किलर्स को कहते हैं। नेक्स्ट है आपका antibiotic, antibiotic medicine यानी कि जो आपकी प्रतिजैविक जो आपकी दवाइयाँ होती है, जो आपकी अगर बॉडी में जो इन्फेक्शन हो जाए तो उनके प्रति जो लड़ने के लिए जो दवाइयाँ यूज़ की जाती है वो antibiotic medicine ली जाती है। कि अगर आपको लगता है जैसे कि फीवर हो जाए, फीवर नहीं उतर रहा है, तो जो डॉक्टर्स जो आपको प्रेस्क्राइब करते हैं कि अगर पीसीएम से भी टेम्परेचर नहीं उतर रहा है तो आप antibiotic आपको देते हैं कि अगर आपकी बॉडी में कोई इन्फेक्शन है तो Antibiotic medicine दी, दी जाती हैं। तो antibiotic medicine कौन सी होती है जो आपकी दी जाती है कि ताकि बॉडी में अगर कोई इन्फेक्शन हो, अगर कोई जो है कीड़े मकोड़े या जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, आपका वायरल इन्फेक्शन है, उसको कम करने के लिए। तो antibiotic जो medicine है ये आपका क्यों दी जाती है, ताकि जो किसी भी तरह का जो इन्फेक्शन हो आपकी बॉडी में उसको कम किया जा सके। तो antibiotic medicine जो है आपकी इस क्लास में आती है। और इसकी एग्जाम्पल आप लिख लें, एजिथ्रोमाइसिन, क्लिंडामाइसिन, इसके अलावा आप एमोक्सिलिन भी यहाँ लिख सकते हैं। तो ये आपको याद रखनी है। तो antibiotic medicine उन्हें कहते हैं जो कि आपके बॉडी में जो इन्फेक्शन हो जाए है, यानी कि जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, वायरल है, उसको कम करने के लिए ये जो दवाई है वो यूज़ की जाती है। नेक्स्ट, ये मिटा दूं, हो गया नोट, तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका Tranquilizers. Tranquilizers हिंदी में भी ना Tranquilizers टर्म ही इनके लिए यूज़ की जाती है, तो बिल्कुल कंफ्यूजन मत रखें। तो Tranquilizers जो medicine है वो क्या यूज़ की जाती है, एंग्जाइटी, अगर आपको घबराहट हो रही है तो उसको कम करने के लिए जो है ये medicine यूज़ की जाती है। तो एंग्जाइटी यानी कि जो घबराहट है उसको कम करने के लिए Tranquilizers जो medicine है यूज़ की जाती है। एग्जाम्पल आप यहाँ पर लिख सकते हैं, इसके एग्जाम्पल है आपके डाइजेपाम, अल्प्राजोलम टैबलेट, मिप्रोबामेट, ये जो medicine है आपकी यूज़ की जाती है आपका जो है अगर आपको एंग्जाइटी होती है उसे कम करने के लिए। इसके अलावा आप रेज, रेजरपिन भी लिख सकते हैं, एक medicine आती है रेजरपिन या क्लोरडाइजिपॉक्साइड। तो ये है आपकी Tranquilizers medicine, याद रखिए। एग्जाम्पल एक दो आप देख ले एक बार, डाइजीपाम इंपॉर्टेंट है। तो Tranquilizers का आपको टर्म का मतलब पता होना चाहिए कि Tranquilizers medicine किस कैटेगरी में आएगी, यानी कि वो medicine जो कि आपकी एंग्जाइटी को कम करती हो, आपकी घबराहट को कम करती हो, तो उन medicine को हम Tranquilizers की कैटेगरी में रखते हैं। नेक्स्ट है आपकी statin.
तो statin जो medicine होती हैं इनका काम क्या होता है, तो आपकी जो बॉडी में कोलेस्ट्रॉल लेवल जो है तो उसको कम करने के लिए ये medicine यूज़ की जाती है। तो कोलेस्ट्रॉल लेवल को कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने के लिए जो है statin टैबलेट यूज़ की जाती है। एग्जाम्पल के लिए अगर आप इसकी थोड़ा एक ट्रिक्स याद कर सकते हैं, जिन भी medicine के पीछे statin टर्म आए तो वो इस कैटेगरी में आती है। फॉर एग्जाम्पल है आपका लोवा statin, लोवा statin, प्रास्टेटिन, प्रावास्टेटिन, सिम्वास्टेटिन। तो सबके पीछे देखेंगे आप तो statin लगा हुआ है, तो यहाँ से आप एक अंदाज़ा ले सकते हैं। तो ऐसी medicine को हम क्या कहते हैं, statin medicine की टर्म में रखते हैं, यानी कि ऐसी medicine जो कि कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए यूज़ की जाए उनको हम क्या कहते हैं, statin medicine की टर्म हम उनके लिए यूज़ करते हैं। तो आज का जो टॉपिक है सिर्फ हम medicine के बारे में देखा है कि इनको डिफरेंट कैटेगरीज में कौन कौन से हैं। सबसे पहले हमने देखा antipyretic medicine, यानी कि जो आपकी medicine जो आपका टेम्परेचर को कम करने के लिए यूज़ की जाती है, टेम्परेचर के लिए टर्म यूज़ होती है पायरेक्सिया पायरेसिस। उसके बाद सेकंड हमने देखा था आपका एनाल्जेसिक्स। एनाल्जेसिक्स को हम क्या कहते हैं, पेन किलर्स, जो कि आपका पेन रिलीफ में जो है हेल्प करती है। उसके बाद antibiotic, जो आपके बॉडी में इन्फेक्शन है, बैक्टीरिया है, वायरल है, उसको कम करने के लिए यूज़ की जाती है। Tranquilizers, जो कि आपकी एंग्जाइटी, घबराहट अगर आपको हो रही है उसको कम करने के लिए ये medicine यूज़ की जाती है। और लास्ट है आपका statin medicine, जो कि कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने के लिए यूज़ की जाती है। नेक्स्ट वीडियो में जो हम पढ़ेंगे, जो हमने थर्ड यहाँ पर एक कैटेगरी देखी है medicine की, एंटीबायोटिक्स। एंटीबायोटिक्स जो अलग से हमारा chemistry चैप्टर बनता है, आज हम करने वाले थे, लेकिन उससे पहले मैंने सोचा ये जो है एक ब्रॉड आपको एक ओवरव्यू दे दूँ medicine के बारे में। तो कल कल तो शायद हम लाइव डिस्कशन करेंगे, उसके बाद जब भी हमारी नेक्स्ट क्लास होगी या फिर मे बी कल अगर नहीं हो पाई लाइव डिस्कशन तो हम कल क्लास ही ले लेंगे आपकी antibiotic की। तो antibiotic कल हम जो है आपकी क्लास लेंगे, जिसमें हम जो एंटीबायोटिक्स के पूरा डिटेल में पढ़ेंगे कि उसकी कैसे हम क्लासिफिकेशन करते हैं, कौन कौन से antibiotic जो टर्म्स हैं हमारे, कौन कौन से हमें याद करनी है, वो सब चीज़ें कल हम डिस्कशन करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। और अगर आप हम लोगों को फॉलो करना चाहें फॉलो करना चाहें आपका इंस्टाग्राम और Telegram पर, तो आप फॉलो कर सकते हैं, लिंक नीचे दे दिया गया है वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो वैसे भी अगर वहाँ जाकर DAKSHTA Academy सर्च करेंगे, पूरा लिखेंगे नाम, तो लोगों के साथ हमारा चैनल मिल जाएगा। वहाँ पर भी आप मुझे कोई भी अगर आपकी क्वायरी हो, चैनल से रिलेटेड कोई कंफ्यूजन हो किसी टॉपिक से रिलेटेड, तो आप मुझसे वहाँ कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you so much.